Assalamu alaikum friends मैं हूँ King और आप देख रहे है King Detects ये है मेरा YouTube चैनल King Detects, the king of information and technology सब्सक्राइब कीजिए, बेल के आइकन को all पे किलिक कीजिए ताके हमारी latest technology and information की जो भी वीडियो जो आप तक बहा असानी पहुंच सके अजिए आप आप अजिए आप नौटिफिकेशन आप आते ही अपनी काफी दूम अचा ली है क्यों ये अप आते ही इतना famous क्यों हो गया ये अननौन नंबर्स को विट्स नेम शो करता है जी हाँ फ्रेंज आज की इस वीडियो में हम जानेंगे के true caller क्या है और ये किस तरह काम करता है इसके benefits क्या है इसको किस के तायत बनाया गया और इसका motive क्या है बिल्कुल friends true callers हमें permissions देता है जिसे हम अलाओ करते हैं as you can see call logs, camera, contacts, location, microphone, SMS, storage, telephone friends ये सारी permissions हम अलाओ करते हैं तभी एक Android पे एक application प्रॉपर तरीके से रन कर पाती है so friends basically आप सब जाते होंगे Android एक open source platform है जहां पर आप कोई भी application रन कर सकते हैं जो के APK पर बेस्ट होती है so friends true callers भी एक APK बेस्ट फाइल है जो के Mac OS के लिए भी available है links जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर आपको ये true callers चाहिए तो friends आज इसके benefits और इसके जो नुकसानात हैं उस पर बात करने वाले हैं so friends वीडियो को एंड तक देखिए और I hope कि ये वीडियो आपके लिए जो हैना बहुत ही informative और helpful रहेगा और आपको एक पहचान हो पाएगी कि ये जो इसके benefits क्या हैं नुकसानात क्या हैं और इनकी खुसूसियात क्या हैं और इनको कैसे यूज करना चाहिए और कैसे इनको हमारे बे में हमारे डेली रूटीन में यूज करना चाहिए true caller आप इंस्टाल करेंगे अपने mobile phone में तो इसका benefit यह है बहुत बड़ा benefit और यह एब बनाया ही इसके लिए गया है कि आपको inform किया जाए कि आपको जो वन्दा कॉल कर रहा है उसका name क्या है इसका work इसका काम benefit यह है कि आपको inform किया जाए कि जिस नमबर से आपको call आ रहा है वह किस का number है यह क्या होता है यह नहीं बताता कि फिर नमबर किस नाम से सेवड रहे जी आ BEलकुर प्रेंज्स टू कलर इस बैसिक पर काम करता है कि यह कुकर ब्रू करेंगे यह आपके मुबाइल फॉन में इंस्टॉल हो गया इसके इनस्टॉल होने के बाद यह आपके कॉंटेक्स को रीड करेंगा और ड्रंप मारेगा अपनी अपने सर्वर पर वहाँ पर आपके जो भी Contacts हैं वह जिस जिस नाम से आपके पर सेवड हैं वो इसकी Server पर सेवड हो जाएंगी यानि कि अगर मेरा नमबर की और की इसके नाम से नाम सेसेHe कर के रखता हूं अभी मेरे नंबर से आपको मैं कॉल करूंगा मेरे नंबर आपके पास सेव नहीं है तो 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 यह नंबर आपके पास शो हो किंग के नाम से तो फ्रेंज ये इसका work होता है ये किस तरह work करता है ये इसका एक benefit है कि आपको ये unknown number की information देता है कि ये number इस नाम से saved है तो फ्रेंज ये था इसका benefit क्या इसका miss use कर सकता है कोई बिल्कुल जी हाँ इसका miss use हो सकता है और इसका miss use हो भी रहा है ये इस अफकोर्स फ्रेंज इस एप की मदद से आप अगर जान सकते हैं कि अननाओ नंबर किस नेम से है और इस जो अननाओ नंबर आपके पास सेव नहीं है उस नंबर से अगर आपको कॉल आ रही है तो वो ये इसका नाम तो बता देगा लेकिन इसका एक नुक्सान यह भी है कि आपके जो भी कॉंटेक्ट्स हैं उनको ये रीट कर रहा होता है किस नाम से कौन सा कॉंटेक्ट सेव्ड है और इसको अपने सर्वर पे सेंड करता है और इसी इनफरमिशन को ये अपने लिए यूज करता है इस पे ही यह बाइस्ट है और इसी पे यह वर्क करता है अगर इसको आप पर्मिशन कॉंटेक्ट्स की नहीं देंगे तो फिर आपको यह किसी भी अन्नावन नंबर कर जो नेम है वो आपको नहीं बता पाईगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक की और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर की जिए और इसी तरह हमारी सपोर्ट बनाए रिखिए स्टे कनेक्टेड फ्रेंस थैंक्यू फर वचिंग